Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो मेरे प्यारे दोस्तों, गर्मियों के सीजन के दौरान आपका जो डॉग है सबसे ज्यादा मात्रा में सफर कर सकता है Dehydration से, जिसकी वजह से आपके डॉग की जो एपेटाइट होती है वो भी लॉस हो जाएगी, यानी आपका जो डॉग है एनोरेक्सिया का शिकार हो जाएगा, मतलब आपके डॉग का खाना पीना बिल्कुल ही बंद हो जाएगा। अगर आपका डॉग मॉर्निंग में अच्छे से खा रहा है, दोपहर में खा रहा है तो वो शाम को नहीं खा पाएगा। अगर वो शाम को अच्छे से खा रहा है तो वो मॉर्निंग और जो नून का जो टाइम होता है, दोपहर का जो टाइम होता है, उस टाइम भी नहीं खा पाएगा। तो गाइस ओवरऑल हमारी गर्मियों के सीजन के दौरान हमारे डॉग को इफेक्ट करता है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, जिसकी वजह से आपका जो डॉग है डिहाइड्रेटेड भी हो जाता है, बिकॉज वो पानी नहीं पी पाता। बिकॉज दिन में क्या होता है, आपका जो डॉग है सुस्त पड़ा रहता है बिल्कुल ही, वो पानी बहुत ही ज्यादा कम मात्रा में पीता है। कम मात्रा में क्यों पीता है? बिकॉज दिन में dogs को बहुत ज्यादा आती है नींद। आपने भी ये चीजें ऑब्जर्व की होगी, जैसे कि अगर मान लो शाम को अच्छे से खेलता है बट वो क्या करेगा, दिन में वो ना सो जाएगा बिल्कुल ही। कई बार तो ये हो जाता है वो ना खाना पीना ही छोड़ देता है, दोपहर का खाना ही नहीं खाता, जो कि गलत बात है। खाना आपको जरूर खिलाना पड़ेगा। तो यही जो सारी जो चीजें होती हैं ये समर सीजन के एनवायरनमेंट की वजह से ही ऐसी कंडीशंस आपके डॉग के अंदर आ जाती है। तो आज मैं आज मैं आपको एक ओवरऑल एक सॉल्यूशन बताऊंगा इस चीज का, आपको क्या करना है। तो गाइस एक प्रोडक्ट है, जैसा कि मैं आपको स्क्रीन पे भी शो कर रहा हूं, इसका नाम है ओडी लाइट पेट। तो बेसिकली गाइज ये जो ओडिलाइट पेट है ना, ये एक पाउडर फॉर्म में आता है। अब पाउडर फॉर्म में ना Dehydration से बचाने के लिए ह्यूमन बींग्स के जो बेबीज होते हैं उसमें यूज होता है। एक है ओआरएस। ओआरएस का घोल आपने सुना ही होगा, जैसे हम छोटे थे तो हमें हमने खुद भी खाया है, यानी बेसिकली हमने उसको पिया है। तो बेसिकली एक टाइप का एक ग्लूकोज है, देसी लैंग्वेज में हम बोलते थे ना कि इससे हमारी बॉडी को एनर्जी मिलेगी। तो उसी तरह डॉग के अंदर ये ओडिलाइट पेट आता है। अब मैं बताता हूं इसकी कंपोजिशन क्या क्या है। इसके अंदर डेक्सट्रोज एनहाइड्रेस है, सोडियम क्लोराइड है। बेसिकली जैसे कई बार गाइस क्या होता है, हम जब बीमार हो जाते हैं, हमारी बॉडी में फ्लूइड की कमी हो जाती है, तो हमें डॉक्टर सेलाइन लगाते हैं। तो उस सेलाइन के अंदर क्या होता है, डेक्सट्रोज, साथ में सोडियम क्लोराइड, तो वही चीज है इसके अंदर। और साथ में पोटेशियम डाइहाइड्रोजन है, फास्फेट है, ग्लाइसिन है, सिट्रिक एसिड है, vitamin C and potassium citrate भी इसके अंदर है। तो बेसिकली गाइस कंपोजिशन के मामले में द बेस्ट है, आपके डॉग को Dehydration से बचाएगा। और कुछ अदर फैक्टर्स भी हैं जिनसे आपके डॉग की सेफ्टी करेगा ओडिलाइट पेट। वो कुछ ऐसी है, gastro intestinal health support for dehydration due to diarrhoea. अब गाइस क्या होता है, आपके डॉग को अगर मान लो Diarrhoea हो गया, अब Diarrhoea हो गया तो उस उसके दौरान क्या होगा, सारा फ्लूइड बाहर निकल जाएगा, जिसकी वजह से जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं उनकी संख्या भी कम हो जाएगी। लेकिन अगर आप इसका यूज करोगे तो आपका डॉग प्रिवेंट रहेगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, मेरे पास एक चार्ट है, मेरे पास एक स्लिप है जिसके अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स है जो आपकी हेल्प करेंगे, आपकी डॉग की हेल्प करेंगे समर सीजन के दौरान। तो ये प्रोडक्ट द बेस्ट है, हंड्रेड परसेंट Result वाला है। और साथ में Vomiting में भी हेल्प करता है। बेसिकली गाइस क्या होता है, जब Vomiting होती है तो भी तो फ्लूइड सारा बाहर आ जाता है, जिसकी वजह से Dehydration हो जाता है आपके डॉग को। तो उसी से बचाने के लिए ओडिलाइट पेट का आप यूज कीजिए। इन एपिडेंस अगर उसको भूख नहीं लग रही है तो आप दे सकते हैं, इसको भूख भी लगने स्टार्ट हो जाएगी। गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल अगर किसी तरह की कोई सर्जरी हुई है जिसकी वजह से फ्लूइड वगैरह भी लॉस हुआ है तो उस सिचुएशन में आप इसका यूज कर सकते हो। Normal rehydration support for dehydration, Due to increase physical activity, exercise, heat stress, travelling stress. Basically guys, अगर आपका डॉग किसी भी टाइप के स्ट्रेस से अगर सफर कर रहा है तो मेरे प्यारे दोस्तों आपको इस ओडीलाइट पेट को अपने डॉग की दिनचर्या में ऐड करना है। सर्दियों में आप अगर ऐड नहीं करना चाहते तो मत करो, लेकिन गर्मियों के सीजन के दौरान इसे ऐड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करने वाला है, हमारे डॉग को एक्टिव रखेगा। फीडिंग गाइडलाइंस आपको मैं इसकी बता देता हूँ, सभी मैं पढ़ के बता रहा हूँ इसमें से, ठीक है। Add one packet in 500 ml of water, ये पैकेट की फॉर्म में आता है जैसा कि स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा। आपको क्या करना है, 500 ml पानी के अंदर इसको मिला लेना है एक पैकेट को। Offer the solution in following doses, अब इसमें फॉलोइंग डोजेस बताइए, बिल्कुल एज इट इज पढ़ रहा हूं, ठीक है। अब एनिमल लिखा हुआ है, वॉल्यूम लिखा हुआ है, टाइम्स डेली लिखा हुआ है, जैसे कि आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रहा होगा। अगर आपका डॉग का बॉडी वेट 10 केजी से स्मॉल है, यानी छोटा है और वो स्मॉल ब्रीड है, तो आप उसको 250 ml दे दीजिए, दिन में दो बार आप दे सकते हो, 250 मॉर्निंग में, 250 इवनिंग में। मीडियम साइज है यानी 10 से 15 केजी का है तो आप 500 भी दे सकते हो दो बार। लार्ज है जैसा कि आपको नजर आ रहा होगा 750 से 1000 दो बार, ठीक है। cats है, अगर उसको, अगर आपके पास cats है तो 100 ml दे सकते हो दिन में तीन बार, बहुत अच्छा Result है इसका। नीचे और भी कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, देखो आप। For puppies and kitten the volume should be up to 25 ml पर केजी, ठीक है। Should be made available for 3 से 6 days. Prepared solution to be use within 24 hours only. जो आप सॉल्यूशन बनाओगे 24 घंटे के अंदर अंदर आप उसका यूज कर लेना, उसके बाद में इसका वेस्ट चला जाएगा, यानी इसका कोई भी Result आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये जो प्रोडक्ट था ना, ये 100% Result प्रूफ करता है Dehydration के अंदर, बिकॉज जैसे हम ORS का यूज करते हैं तो वही इसको हम एक ORS भी बोल सकते हैं जो dogs और cats दोनों में यूज हो सकता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों अगर आप अपने डॉग की डाइट के अंदर, डाइट शेड्यूल के अंदर इस प्रोसेस को ऐड कर लेते हो तो आपका डॉग Dehydration से सफर नहीं करेगा। बेसिकली गर्मियों का सीजन है, अपने डॉग के बारे में सचेत रहिए। हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लो अगर आप नए हो, बिकॉज हमारा चैनल dogs और कैट दोनों के ऊपर videos लाता है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। और ये जो प्रोडक्ट है मैंने आज आपको बताया है, इसको तो आज ही परचेज कर लेना, आपको अमेजोन पे भी मिल जाएगा, फ्लिपकार्ट पे भी मिल जाएगा, अगर नहीं तो आसपास की जो पेट शॉप होगी वहां से भी अवेलेबल हो जाएगा। तो गाइज मैं आशा करूंगा आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।